Hello friends, good morning. Home terrace gardening में आपका स्वागत है। आप देख सकते हैं, आप indoor plants लगाने के शौकीन हैं और फुल ऑक्सीजन देने वाले प्लांट्स है, तो आप ये प्लांट्स अपने घर में लगा सकते हैं। काफी प्लांट्स है कि हम अपने इंडोर में लगा सकते हैं। indoor plants का मतलब ये नहीं है कि आप घर के अंदर एक कमरे में जैसे लगा लो, तो indoor plants ऐसे हमारे सेमी शेड एरिया में रख सकते हैं जहाँ पे सुबह की धूप आती हो 4-5 घंटे की। तो हमारे यहाँ तो बिल्कुल ही धूप आती नहीं है विंटर में, तो बहुत कम धूप आती है, फिर भी मेरे प्लांट बहुत अच्छे से रहते हैं। मैं हर जगह में प्लांट्स लगाती हूँ, उनमें से सबसे ज्यादा जो ऑक्सीजन वाला प्लांट है ये है स्पाइडर प्लांट। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया स्पाइडर प्लांट हो रहा है और इसमें देखिए छोटे छोटे अभी इसको ये भी आ रहे हैं। तो ये प्लांट बहुत ही खूबसूरत है, इसको कम पानी कम धूप और हम सेमी शेड एरिया में रख सकते हैं। स्पाइडर प्लांट ये ऑक्सीजन देने वाला प्लांट है और बहुत ही खूबसूरत है, दिखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है और इसमें काफी कलर भी आते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने हम गिफ्ट भी कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हमारा है सिंगोनियम। ये भी ऑक्सीजन वाला प्लांट है और बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट्स है ये। इसको ज्यादा पानी की भी गरज नहीं रहती, धूप की गरज नहीं रहती है और ये बहुत ऑक्सीजन देने वाला प्लांट्स है और दिखने में बहुत सुंदर है और इसके पत्ते के कलर भी चेंज होते रहते हैं। तो ऐसे बहुत सारे प्लांट्स हैं जो हमारे घर में रहते हैं और आजकल ऑक्सीजन की बहुत ज्यादा गरज है। दिन में दिन टेम्परेचर बढ़ रहा है, पोल्यूशन हो रहा है, तो बीमारियां बढ़ रही है। ऐसे वक्त में लोगों को ऑक्सीजन खरीद के लेना पड़ता है। तो हम अपने घर में एक नेचुरल ऑक्सीजन के ऐसे प्लांट्स है तो हम लोग लगा सकते हैं और हमारा घर एक अच्छे से बना सकते हैं, सुरक्षित हो सकते हैं और नेचुरल ऑक्सीजन में हमारा स्वास्थ्य भी अच्छा बनता है। नेक्स्ट हमारा है स्नेक प्लांट्स। आप स्नेक प्लांट देख रहे हैं, मैं हर जगह में indoor plants में स्नेक प्लांट लगाती हूँ। काफी मेरे पास स्नेक प्लांट के कलेक्शन है, मैं बहुत ज्यादा स्नेक प्लांट लगाए हैं। तो उनमें से आप ये देख सकते हैं, ये भी एक indoor plant है, हम आउटडोर बाहर भी रख सकते हैं, लेकिन इसके ज्यादा धूप की गरज नहीं रहती है। आप सेमी शेड एरिया में रख सकते हैं। ये 24 आवर्स ऑक्सीजन देता है और बहुत अच्छा है। नासा ने भी सर्टिफाइड किया है कि जैसे कोरोना आया था कि हमें ऑक्सीजन की जब गरज थी तो हर रेलवे स्टेशन और हर प्लेटफॉर्म में लोगों ने जो ऑक्सीजन वाले प्लांट्स है सभी के पोस्टर लोगों ने को पता चले कि ये ऑक्सीजन वाले प्लांट्स है स्पेशली, तो जगह जगह में इसके पोस्टर भी थे। तो तब से लोग ना ऑक्सीजन वाले प्लांट्स लगाने लगे हैं। मैं भी तभी से प्लांट्स लगाए और आज मेरे यहाँ इतने ज्यादा प्लांट्स हो गए कि पूछिए मत, बहुत ही ज्यादा और बहुत ही सुंदर दिखते हैं।
नेक्स्ट हमारा ये क्रिसमस का है, ये भी ऑक्सीजन देता है और बहुत बढ़िया, ये दिखने में भी सुंदर है, आप देख सकते हैं। और डेकोरेट के लिए भी ये प्लांट्स बहुत ही खूबसूरत है, तो आप ये प्लांट भी लगा सकते हैं। और ये प्लांट थोड़े से महंगे हैं लेकिन दिखने में बहुत ही अच्छे हैं, तो आप ये भी प्लांट्स लगा सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, ये है मनी प्लांट, ये भी ऑक्सीजन वाला प्लांट है और 24 आवर्स हमें ऑक्सीजन देता है। अपने घर में ये प्लांट्स लगाना चाहिए। indoor plants है, हम सेमी शेड एरिया में रख सकते हैं। 4-5 घंटे की जब धूप रहती है तो ये प्लांट बहुत अच्छे से बनता है। मैंने ये बालकनी में रखा है, कभी मैं हॉल में भी रखती हूँ। बीच बीच में मैं इसको धूप भी दिखाती रहती हूँ और फर्टिलाइजर भी देती रहती हूँ। हमेशा गोबर का खाद, लिक्विड वगैरह देती रहती हूँ। तो ये प्लांट्स हमारे घर में होना ही चाहिए। oxygen plant वाले ये पोथोस भी हैं। हेलो फ्रेंड्स, ये ऑक्सीजन देने वाले प्लांट्स में से पोथोस प्लांट्स है। ये बहुत ही अच्छा प्लांट्स है और दिखने में भी बहुत खूबसूरत है, तो हमारे घर में ये प्लांट्स होना ही चाहिए। एक तुलसी का प्लांट्स है, ये भी ऑक्सीजन देता है। तुलसी का प्लांट हर जगह में होना ही चाहिए क्योंकि ये हवा को भी शुद्ध करता है और ये बीमारी को भी बचाता है। हम इसका काढ़ा भी बनाते हैं और मेडिसिनल प्रॉपर्टी बहुत रहती है, तो ये प्लांट्स हमारे घर में होना ही चाहिए। ऐसे ही मैंने, आप देख सकते हैं, मैंने इतने ज़्यादा स्नेक प्लांट लगाए हैं और ये जेड प्लांट, ये भी बहुत अच्छा रहता है, तो ये भी प्लांट हमारे घर में होना चाहिए। मैंने छोटे छोटे गमलों में, छोटे छोटे बास्केट में सभी प्लांट्स लगाए हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये स्नेक प्लांट है, कितना अच्छे से हो रहा है छोटे छोटे बॉटल्स में। आप देख सकते हैं मैंने बहुत ज़्यादा कलेक्शन किए हैं। आप घर के अंदर बाहर आप कहीं भी रख सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। लो मेंटेनेंस वाला प्लांट है और हवा को शुद्ध रखता है। जो दूषित हवा है सब अपने तरफ ले लेता है। ये बहुत ही अच्छा प्लांट है, आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा, और इसको ज़्यादा पानी की भी गरज नहीं रहती है। आप एक बार पानी डालेंगे और आपको 10 दिन पानी डालने की भी गरज नहीं है और फर्टिलाइज़र की भी देने की गरज नहीं, क्योंकि नेचुरल उसमें सब कुछ रहता है। बहुत कम मेंटेनेंस वाले प्लांट्स है ये, तो अपने घर में ये प्लांट्स लगाना चाहिए। हेलो फ्रेंड्स, एक है एलोवेरा, ये भी ऑक्सीजन वाला प्लांट्स है, 24 आवर्स ऑक्सीजन देता है। और ऐसे ही प्लांट्स हमारे घर में लगाना चाहिए, जैसे पान का है, ये सब प्लांट्स ऑक्सीजन देने वाले हैं।
लगाते हैं प्लास्टिक के जो गुलदस्ते रहते हैं बहुत ही महंगे रहते हैं, ऐसे प्लांट्स नहीं लगाना चाहिए क्योंकि दिन में दिन इतना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ रहा है, जो घर के जो अंदर में गर्मी का वो एक टेम्परेचर बढ़ता है, तो जो प्लास्टिक के इसमें केमिकल गैस निकलता रहता है वो हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छा रहता नहीं है। तो ऐसे प्लांट्स लगाना नहीं चाहिए जो आर्टिफिशियल हो, लेकिन हम जब नेचुरल और ओरिजिनल ऐसे प्लांट्स लगाते हैं तो ये हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छे रहते हैं और एक नेचुरल ऑक्सीजन मिलता है। तो बाहर के ऐसे कोई भी आर्टिफिशियल प्लास्टिक के डेकोरेशन के लिए मत लगाइए। आजकल तो प्लास्टिक पे बंदी आई है, गवर्नमेंट ने बंदी की है। तो आजकल जैसे हम बाहर डेकोरेशन भी करते हैं, वहाँ पे भी प्लास्टिक का कोई भी डेकोरेशन आइटम के लिए प्लास्टिक यूज़ नहीं करने देते हैं। तो हर जगह में इको फ्रेंडली प्लांट्स लगाते हैं। तो ऐसे ही हमारे घर के अंदर भी नेचुरल ओरिजिनल जो ऑक्सीजन देते हैं घर के अंदर, तो ऐसे ही प्लांट्स लगाना चाहिए। तो दिखने में भी बहुत खूबसूरत हो, लो मेंटेनेंस वाले हो, लो बजट वाले प्लांट्स है और बहुत ही सस्ते प्लांट्स रहते हैं। तो ऐसे ही हमें प्लांट्स लगाना चाहिए। आप देख सकते हैं इतने खूबसूरत प्लांट्स, और ग्रीन कलर देखने से आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। और सुबह सुबह जब ऐसे हम ग्रीन ग्रास से ऊपर से जाते हैं बिना चप्पल के, तो हमारी आंखों की रोशनी बढ़ती है। हरे हरे कलर्स के प्लांट्स देखो तो हमारा हेल्थ भी अच्छा रहता है, तो हमें चश्मा लगाने की भी गरज नहीं पड़ती है। तो ऐसे ही प्लांट्स लगाना चाहिए जो मन को अच्छा लगता है, दिल सुकून मिलता है और मानसिकता हमारी अच्छी हो जाती है, टेंशन फ्री हो जाते हैं, तनाव कम हो जाता है। तो हेल्थ के लिए तो अच्छा है। तो ऐसे ही हमारे घर में ऐसे प्लांट्स लगाना चाहिए। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से ये प्लांट्स हो रहा है और लो मेंटेनेंस वाले प्लांट्स है ये, इंडोर आउटडोर हम लगा सकते हैं सेमी शेड एरिया में। तो वीडियो पसंद है लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए।